नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Jrf hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम Mock Test की सीरीज़ साथ साथ शुरू कर रहे हैं और इसके अलावा हमने इकाई चार इससे पहले शुरू किया था, जिसमें हमने बहुत सारे लेक्चर अपने डिलीवर कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप हमारे जो Mock Test वाली प्लेलिस्ट बनी है उसको भी देख सकते हैं और साथ ही साथ इकाई चार के नाम से हमारी जो वैचारिक पृष्ठभूमि के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसमें भी देख सकते हैं। उसमें हमने गांधी दर्शन, अंबेडकर दर्शन तक की जो सारी चीज़ें हैं वो कर ली है। साथ ही साथ लोहिया दर्शन भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। आगे के लेक्चर्स में हम मार्क्सवाद, आपका जो नारीवाद है, दूसरे जो विमर्श हैं जितने भी बचते हैं उनको लेकर भी आपके लिए लेक्चर लेके आएंगे। और आज हम इसमें जो आपका ये Mock Test वाली सीरीज़ है इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं। ugc net Hindi की परीक्षा या फिर नेट की कोई भी परीक्षा अभी तक तय नहीं है कि कब है, लेकिन फिर भी हमें अपनी तैयारियों को जारी रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि परीक्षा कभी भी हो सकती है। इसके साथ ही साथ दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि Hindi Sahitya warta परिवार ने आपके लिए एक हज़ार जो प्रीवियस ईयर पेपर प्रश्न है उनको भी लाया गया है। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप इसको सीधे डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें आपको संपूर्ण व्याख्या भी मिलेगी। आपके 2004 से लेकर के 2020 तक के जो 1000 प्रश्न हैं व्याख्या सहित वो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। और सबसे पहले हम जान लेते हैं प्रश्न संख्या यहाँ पर 41 है। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि अवधी की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। तो अवधी में ए औ का उच्चारण क्रमशः ऐ और औ होता है। तो ये वाला कथन अपने आप में क्या है, बिल्कुल सही कथन है। दूसरा कथन है देखिए, अवधी के विशेषण मूल रूप से अकारांत होते हैं। तो ये वाला कथन भी क्या है, सही है। जो अगला कथन है देखिए यहाँ पर कौन सा कथन बताया था कि अवधी के विशेषण मूल रूप से अकारांत होते हैं। तो यह कथन भी क्या है, सही है। अवधी के बारे में या फिर आपका जो भी भाषा वाला ये लेक्चर हुआ है देखिए उसमें हमने कंप्लीट ये चीज़ें पढ़ी हैं, चाहे आपका अवधी हो, चाहे ब्रज हो या फिर आपका खड़ी बोली हो, ये तीन भाषाएं या जो बोलियां हैं, उपभाषाएं हैं, है ना, इनके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी होना चाहिए क्योंकि ये हमारे पाठ्यक्रम में अलग से भी शामिल हैं और जो भी आपकी ये बोलियां हैं इनके बारे में आपको अक्सर पूछा जाता है कि इनकी विशेषताएं क्या हैं और इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। यूजीसी नेट की परीक्षा में खासकर इस तरीके के प्रश्न अब पूछे जाने लगे हैं। दूसरा यहाँ पर तीसरा कथन है देखिए कि अवधी में संबंध कारक के लिए स का प्रयोग होता है। तो यह कथन अपने आप में क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि जो अवधी भाषा में देखिए इसमें जो संबंध कारक के लिए स का प्रयोग ना होकर क्या किया जाता है, इसमें इसमें अपने जो इनके अवधि के कारक हैं देखिए, जैसे विभिन्न कारक माने जाते हैं रचना की दृष्टि से अवधि के अपने हैं, लेकिन स का प्रयोग इसमें नहीं होता है। और वहाँ कर्ता कारक के लिए जो चिन्ह है देखिए न का इसमें विलोचन या विलोपन हो जाता है। देखिए जैसे उसने खाया तो उसमें क्या हो जाएगा, उ खाइल, तो इसमें स का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है, तो ये वाला कथन इसमें क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आसई आसौ न अवधि में अव्यय के रूप में प्रयुक्त होते हैं, तो ये बात भी क्या है, सही है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, बिल्कुल एग्जैक्ट होगा कि ये गलत कथन इसमें है, जो अवधि की प्रमुख विशेषता नहीं है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या फोर्टी टू है, देखिए असत्य कथन बताइए। तो यहाँ पर आपने गलत कथन फिर से बताना है। देखिए अपभ्रंश में तत्सम शब्दों का बाहुल्य है, तो यह कथन अपने आप में क्या है, असत्य है। क्यों? क्योंकि जो अपभ्रंश है देखिए उसमें तत्सम शब्दों का बाहुल्य नहीं बल्कि तद्भव शब्दों का बाहुल्य है, और तद्भव शब्दों के पश्चात जो दूसरे नंबर पर आता है, जो कम शब्द यूज हुए हैं उसमें तद्भव ज़्यादा हैं, तद्भव से कम देशज हैं, और देशज से भी कम आपके क्या हैं, तत्सम हैं। तो ये वाला कथन अपने आप में क्या है, गलत है। आठवीं नौवीं शती के सिद्धों की भाषा हमें अपभ्रंश से निकलती हुई हिंदी स्पष्ट दिखाई देती है, तो ये वाला कथन क्या है, बिल्कुल सही है। और अपभ्रंश साहित्य के बारे में हमने विस्तार से पढ़ा है, है ना। इकाई दो में हमने ये सारी चीज़ें अच्छे से discuss की हुई हैं और इकाई दो हम कंटिन्यूटी के साथ कर रहे थे। हालांकि हमने बीच में आगे वाले जो इसके यूनिट्स हैं उनको भी किया है, लेकिन अपभ्रंश से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य है वो हमने पहले discuss अच्छे से किए हुए हैं। नाथ जोगियों की वाणी में आरंभिक हिंदी का रूप निखरा हुआ है, तो यह वाला कथन भी क्या है, सही है कि जो आपके नाथ जोगी थे उनकी जो वाणी थी उसमें जो प्रारंभिक जो हिंदी थी उसका अधिक रूप निखरा हुआ रूप मिलता है। अपभ्रंश में क्षतिपूर्ण दीर्घ दीर्घीकरण की प्रवृत्ति पाई जाती है, तो ये भी क्या है, सही कथन है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा देखिए अपभ्रंश में तत्सम शब्दों का बाहुल्य है, तो ये गलत कथन है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 43 है। देखिए पृथ्वीराज रासो की भाषा को ब्रज भाषा किसने कहा है? तो देखिए पृथ्वीराज रासो की भाषा क्या है, ये बार इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसकी प्रमाणिकता अप्रमाणिकता के बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है, वो भी हमने अच्छे से discuss किया हुआ है। पृथ्वीराज रासो के से रिलेटेड चीज़ें जहाँ पर हमने रखी हैं, देखिए इकाई दो में ही ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पर पूछा ही गया है कि इसकी भाषा को ब्रजभाषा किसने कहा है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा, इन्होंने क्या कहा था कि इसकी भाषा क्या है, आपकी ब्रजभाषा है। ठीक है, और शैली की अगर बात करें क्या डिंगल है या पिंगल है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 44 है। देखिए विद्यापति को श्रृंगार रस का सिद्ध वाक कवि किसने कहा है? तो देखिए विद्यापति से रिलेटेड भी कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं विद्यापति। और कृष्ण जो आपकी काव्य परंपरा में इनको पहला कवि माना जाता है, ठीक है। और विद्यापति को श्रृंगार रस का सिद्ध वाक कवि किसने कहा है? देखिए ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है, इनको कहा है, ठीक है। अगर हम बात करें देखिए निराला की, तो निराला भी इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि निराला ने जो विद्यापति की पदावली है देखिए उसको नागिन की लहर इन्होंने कहा है, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इनके संबंध में एक महत्वपूर्ण कथन है, वो आप सब जानते हैं कि ठीक है, जिसमें इन्होंने ये कहा है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत महंगे हो गए हैं, ठीक है, या सस्ते हो गए हैं, सॉरी। तो ये वाली बात किसने कही है? शुक्ल जी ने कही है, लेकिन श्रृंगार रस का सिद्ध वाक कवि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या फोर्टी फाइव है। देखिए, सोवता अब्धु जीवता मुवा, बोलता अब्धु प्यंजरे सुवा, पंक्ति किसकी है? तो ये वाली पंक्तियां हैं देखिए जो आपका विकल्प नंबर तीन है, गोरखनाथ जी की, ठीक है। तो नाथों की संख्या कितनी मानी थी, है ना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में कितनी मानी है, या दूसरे व्यक्ति कौन कौन किन किन लोगों को इसमें स्थान दिया है, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है आपका जो नाथ साहित्य से रिलेटेड है। यहाँ पर जो पंक्तियाँ पूछी गई हैं देखिए, एक तो सिद्ध साहित्य के जो प्रमुख कवि हैं उनको आपने याद रख लेना है कि उनकी पंक्तियाँ पूछी जाती हैं, और नाथ साहित्य से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है। तो नाथों में जो प्रमुख माने जाते थे वो गोरखनाथ ही थे, तो उनकी ये जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दी हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 45 के बाद सिक्स है। देखिए, समूचे भारतीय इतिहास में अपने ढंग का अकेला साहित्य है और इसी का नाम भक्ति साहित्य है, यह एक नई दुनिया है। तो देखिए भक्ति साहित्य से रिलेटेड ये कथन यहाँ पर रखा गया है कि भक्ति साहित्य के संबंध में यह कथन किसका है, तो ये बात कही है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी के अलावा जो आपका भक्ति काल है, जिसको हिंदी साहित्य का स्वर्णिम युग भी कहा जाता है, उसके रिगार्डिंग अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग चीज़ें कही हैं। जो जो महत्वपूर्ण कथन है उनको आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि आपका भक्ति काल यूजीसी नेट की परीक्षा में ही नहीं बल्कि हिंदी से रिलेटेड कोई भी हम परीक्षा देते हैं वहाँ पर भक्ति काल से रिलेटेड प्रश्न अक्सर ही पूछे जाते हैं, ठीक है। शुक्ल हालांकि हमने यहाँ पर नहीं रखा है विकल्प में, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल से भी कई बार जो इनकी प्रमुख पंक्तियाँ हैं उनको पूछा जाता है। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 47 है। देखिए नकेनवाद के कवियों का संबंध किस प्रदेश से है? तो देखिए नकेनवाद जिसको प्रपद्यवाद के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, और नकेनवाद के बारे में हमने पढ़ा है इससे पहले अपने Mock Test के ज़रिए ही या दूसरी चीज़ों के साथ, जब हम इकाई पाँच से रिलेटेड कुछ एक चीज़ें पढ़ रहे थे वहाँ पर। तो यहाँ पर नकेनवाद के जो कवि हैं तीन ही इसमें कवि हैं, देखिए नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार नारायण और आपका नरेश कुमार, ठीक है। तो ये तीन कवि इसमें हैं प्रपद्यवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं नलिन विलोचन शर्मा को, जो कहाँ से थे और इनका संबंध किस प्रदेश से, देखिए यह है बिहार का बिहार से, ठीक है। विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास में शुक्ल के द्वारा कृष्ण भक्ति कवियों को किस क्रम में रखा गया है? तो देखिए आप देखेंगे कि हिंदी साहित्य का जो इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है उसमें कुछ एक जो आपके विद्वान हैं या फिर कुछ एक जो दूसरे तथ्य हैं वो आगे पीछे या फिर उन्होंने अपने अनुसार उनको लिखा हुआ है, लेकिन उसके पश्चात हम देखते हैं कि जो सर्वविदित है, जो सर्वमान्य मत है, वो थोड़े से हटके होते हैं कुछ एक, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे आपका जो जो ये सूफी कवि हैं, ठीक है, उनका क्रम भी उन्होंने आगे पीछे थोड़ा बहुत रखा है, तो वो भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो आपके ये कवि हैं, देखिए यहाँ पर कौन से हैं, ये ये आपके अष्टछाप के कवि हैं, इनको भी इन्होंने थोड़ा सा आगे पीछे रखा हुआ है। अगर हम बात करें देखिए कि हिंदी साहित्य के इतिहास में शुक्ल के द्वारा जो कृष्ण भक्त कवि हुए हैं उनको किस क्रम में रखा गया है, तो इसका जो सही उत्तर होगा यहाँ पर वो होगा विकल्प नंबर चार। इसमें परमानंद दास इन्होंने रखे हैं, उसके बाद चतुर्भुज दास हैं, फिर चित स्वामी हैं और आखिर में इन्होंने गोविंद स्वामी को रखा है। लेकिन देखिए अगर हम देखें इनके जन्म के अनुसार तो सबसे पहले जो आपका परमानंद दास आता है, देखिए इनका जो जन्म है चौदह सौ तिरानवे ईस्वी में इस, इनका जन्म माना गया है, जो सर्वविदित है, ठीक है। लेकिन आपका जो हिंदी साहित्य का इतिहास है इसमें इन्होंने चतुर्भुज दास से इनको पहले रखा है, तो ये तो हालांकि ऐसे भी पहले हैं, लेकिन आगे थोड़ा सा इसमें आगे पीछे है। देखिए चतुर्भुज दास जो हैं उनका पंद्रह सौ तीस में जन्म है, ठीक है। और जो छीत स्वामी है देखिए वो आपके कब आ जाते हैं, छीत स्वामी का जो है पंद्रह सौ पंद्रह है, हालांकि इन्होंने देखिए यहाँ पर इनको बाद में रखा है, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत अंतर इनमें देखने को मिलता है। और गोविंद स्वामी के जन्म की अगर हम बात करें तो देखिए ये पंद्रह सौ पाँच में है, ठीक है। तो पंद्रह सौ पाँच में गोविंद स्वामी है, लेकिन इन्होंने सबसे पहले परमानंद दास को रखा, फिर चतुर्भुज दास को रखा था। हालांकि अगर सिंपली ऐसा पूछा जाता कि इन कवियों का सही क्रम रखना है तो सबसे पहले आपके आ, कौन आ जाने थे इसमें, परमानंद दास आने थे, फिर गोविंद स्वामी, फिर आपके छीत स्वामी और आखिर में आपका कौन सा आना था, चतुर्भुज दास आना था, ठीक है। तो ये वाला इनका सही सीक्वेंस होना था अगर सिंपली ऐसे ही पूछा होता कि इनको सही क्रम में रखिए। लेकिन यहाँ पर पूछा यह गया है कि हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ जो आचार्य शुक्ल ने लिखा है उन्होंने इनका क्रम क्या बताया है, ये चीज़ आपको पूछी गई थी। तो प्रश्न को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना है और ये गलतियाँ हम कई बार करते हैं परीक्षा में, ठीक है। तो एक तो सूफी कवियों को भी इन्होंने आगे पीछे थोड़ा सा रखा है, उनकी जो रचनाएं हैं उसको भी आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, हिंदी साहित्य के इतिहास में अलग होंगी। और जो दूसरी आपकी सर्वमान्य वाली जो पुस्तकें हैं, चाहे आपका वस्तुनिष्ठ इतिहास है, चाहे दूसरी पुस्तकें आप देखेंगे जहाँ पर सही सीक्वेंस में उनको रखा गया है, तो एक बार उनको आप ज़रूर देख के जाएँ। चलिए अगला प्रश्न है देखिए फोर्टी नाइन्थ, स्थापना और तर्क से रिलेटेड हमने यहाँ पर प्रश्न रखा है कि मैथिली शरण गुप्त भारतीय संस्कृति के आख्याता हैं। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही कथन है कि जो मैथिली शरण गुप्त हैं इनको क्या माना जाता है, भारतीय संस्कृति के ये आख्याता रहे हैं। और तर्क क्या दिया जाता है कि इसलिए इनके काव्य में आधुनिक दृष्टिबोध नहीं मिलता। तो ये कथन क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि आपकी स्थापना को ये सही तरीके से व्याख्यायित नहीं कर रहा है, क्योंकि एक तरफ ये क्या कर रहा है, भारतीय संस्कृति के आख्याता है और काव्य में आधुनिक दृष्टिबोध नहीं मिलता। तो ये कथन क्या है, गलत है। तो इसलिए ए सही आर गलत इसमें हो जाएगा। चलिए आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। हर बार की भांति हम आखिरी प्रश्न आपको लेकर आते हैं कि आप जो एक शब्द है वो किस भाषा का है, और इसके अलावा आप देखेंगे कि आपको रूढ़ योग रूढ़ जो शब्द हैं उनकी भी पहचान होनी चाहिए। इस तरीके के प्रश्न भी यूजीसी नेट की परीक्षा में अब पूछे जाने लगे हैं कि कौन सा आपका यौगिक है, कौन सा योग रूढ़ है। तो इसके ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है, चाहे आपके समास हैं उसके ऊपर भी लिखा हुआ है, उच्चारण स्थान से रिलेटेड भी कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, उस पर भी हमने लेक्चर तैयार किया हुआ है। तो आप चाहें तो जो आ, हमारे पहले के जो लेक्चर्स हैं उनमें आप देख सकते हैं, जो भाषा संबंधी हमारी इकाई एक है देखिए वहाँ पर हमने इनको विस्तार से discuss किया हुआ है। यहाँ पर जो शब्द है देखिए पपीता किस भाषा का शब्द है, तो देखिए पपीता शब्द किस भाषा का है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर एक, तो ये पुर्तगाली का शब्द है। ठीक है, इसके अलावा मैंने पहले आपको कहा था कि आपको अरबी और फारसी के शब्दों को फोकस करना ही करना है, लेकिन इसके अलावा जो अन्य भी शब्द महत्वपूर्ण बनते हैं उनको भी आपको देखना है। और इसके लिए कोई भी ज़्यादा खास ट्रिक नहीं है, लगातार आप इनको पढ़ते रहिए। जो जो चीज़ें महत्वपूर्ण है, जहाँ जहाँ से आपको जो जो चीज़ें मिलती है, जो जो शब्द मिलते हैं उनको आपको रटना ही पड़ेगा। इसका कोई भी इसके अलावा कोई ज़्यादा मूल मंत्र इसमें नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये जो शब्द था देखिए पुर्तगाली का शब्द था, अरबी और फारसी के शब्दों को आपने ज़्यादातर फोकस करने की ज़रूरत रखनी है। तो अगर इन प्रश्नों में मुझसे कहीं पर कुछ भी गलती हो गई हो या कुछ एक डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या फिर आपको लगता है कि कुछ और सुधार करने की ज़रूरत है दोस्तों तो आपके सुझाव हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप उसके साथ भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर भी हम अपने जो भी हमारे लेक्चर्स होते हैं या पीडीएफ वगैरह आपको चाहिए होती है तो हम आपको टेलीग्राम ग्रुप के ज़रिए वो सारी चीज़ें उपलब्ध करवाते हैं। तो आप चाहें तो उसमें भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Hindi sahitya warta के नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको आपका लिंक दे दिया जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।